मुझे 2012 में हर्णिया की प्रोब्लम होई थी। उसके बाद वो सफल नहीं हुआ, 2015 में मुझे दोबारा करवाना पड़ा। 2015 में जो डॉक्टर से पहले करवाया था उसी से मैंने करवा लिया। 2012 में मुझे फिर प्रोब्लम हा गई जब मैंने यूटूब पर सर्च किया तो मुझे जस्मीर सिंग अलुवालिया जी का देखा मैंने, उनकी पॉइंटमेंट लेके मैंने यहां पर उप्रेट करवाया। और अब मैं बिल्कुल ओके हूँ, मुझे पहले जैसी कोई भी प्रोब्लम नहीं है। सबको मेरी तरप से नमस्कार, मेरा नाम कुलविंदर सिंग है जी, मैं बैक्राउंड चंडिगर से हूँ, और मुझे वन येर यहां जिलंदर में आये हुए होगे हैं। और मुझे दो हुजार बारा में हर्निया की प्रोब्लम होई थी। और उस टाइम जो अपरेट हो गया था, ओपन अपरेट किया था जो टांके लगा कर डॉक्टर ने। और उसके बाद वह सफल नहीं हुआ, दो हजार पंदरा में मुझे दोबारा करवाना पड़ा। और दो हजार पंदरा में जो डॉक्टर से पहले करवाया था उसी से मैंने करवा लिया। उन्हों ने दबारा मुझे बोला कि इसमें जो मैश रहती है वो लगा देगे। तो उन्होंने मैश लगाए। मेश के बाद प्लाथे क्या हुआ कि दो हजार बाइस में मुझे फिर प्रॉब्लम आ गई। अभी जो उन्होंने मेश लगाई थी वो मेश लगाने के बाद भी मुझे 2022 में दुबारा प्रोग्लम आगी तो मैं फिलहाग जलंदर सीटी में रह रहा हूं और जलंदर में जब मैंने यूटूब पर सर्च किया तो मुझे जसमीज सिंग अल्यूवालिया जी का देखा मैंने तो उनके जो रिकॉर्ड है हॉस्पिटल के बहुत प्लैस्ट लगे मुझे और मैंने डॉक्टर साब से पॉइंट्मेंट लेके बात की उन्होंने मुझे बोला कि ऑप्रेटर है जो आपका 3D मेश लगा के लेक् कोफी जो रहती है टेक्निक ले टेस्ट उसके द्वारा करेंगे तो मैंने डॉक्टर से बोला के सर उनकी पॉइंट्मेंट लेकि मैंने यहां पर उप्रेट करवाया और अब मैं बिल्कुल ओके हूं मुझे पहले जैसी कोई भी प्रॉब्रम नहीं है सबसे पहले तो जो ओ डॉक्टर साब ने जो डॉक्टर जस्मीज सिंग जी आलू वालिया है उन्होंने मुझे दूसरे दिन ही चलने को बोला सुबै चलना शुरू किया था दोपहर और शाम तक मैं खुद ही चलने लग गया था और इसमें दूसरे दिन आदमी अपने चलने फिरने के लाइक हो जाता है जो पंदरा दिन पहले में उठने ही सकता था ओपन वाले उपरेट में और अभी दूरबीन में मैंने एक हफते बाद जो अपरेट की पेन रहती है जो स्टिचस रहते हैं बिल्कुल उपर से नॉर्मल हो जाते हैं उसका यह भी नहीं पता चलता कि यहां अपरेट ह हुआ है और पेन एकदम ना के बराबर नहीं है जो पहले मैंने दो बार करवा लिया था उसके बाद मुझे जो भी दिक्कतें आई हैं उसके बाद अब 2022 में मैंने जब करवाया है मुझे अभी कोई दिक्कत नहीं है मैं बिल्कुल ओके हूँ और मैं डॉक्टर जस्मीर सिं धन्यावाद मैं आपको सब को जो है दिल से धन्यावाद करता हूं थैंक यू उसके बाद वो सफल नहीं हुआ दो हजार पंदरा में मुझे दुबारा करवाना पड़ा